नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल। इस वीडियो में बात करेंगे सीजन आठ के कुछ शानदार लम्हों की। कोई क्लोज मैच या वो रेडर या ये डिफेंडर करके बहुत अंदर डीप जाके मैं ऐसा कुछ विश्लेषण नहीं करना चाहता। सीजन आठ में कुछ दस बारह ऐसे खट्टे मीठे पल जिन्होंने आपको और हमें हंसाया, गुदगुदाया या कुछ एक अनूठी छाप छोड़ी, कुछ सीखने का मौका दिया, वो यादें जो खेल से ऊपर और खेल से हटकर हैं, लेकिन ऐसी यादें जो हम कभी भूल नहीं सकते, उनकी चर्चा आपके साथ करने की कोशिश करता हूं। सबसे पहला लम्हा जो मुझे याद आता है, जो सेमीफाइनल हुआ था, दूसरा सेमीफाइनल दबंग दिल्ली और बेंगलुरु बुल्स के बीच में। आखिर के डेढ़ दो मिनट बचे थे, दिल्ली के पास थे तीन खिलाड़ी, जिसमें नवीन भी थे। नवीन रेड करने जाते हैं, पवन खड़े थे लेफ्ट इन पे, पवन ने उन पे डाइव लगाई, ये सोच के कि पीछे दो खिलाड़ी बचेंगे, हम ऑल आउट दे के वापस आ जाएंगे। बिल्कुल सही सोच थी, पर नवीन ज्यादा फुर, फुर्तीले निकले, दौड़ के मिड लाइन क्रॉस कर ली। टीम का ऑल आउट उन्होंने लगभग बचा लिया और फाइनल में जगह लगभग पक्की कर ली। तो इसमें खास क्या है? खास ये है, देखिए, नवीन जब मिड लाइन क्रॉस कर रहे थे प्रभु, तो उनके चेहरे पे मुस्कान थी, स्माइल कर रहे थे, हंस रहे थे। उन्हें अंदाजा हो गया था कि इस एक बेशकीमती पॉइंट ने हमें इस मैच को जितवा दिया है, क्योंकि पवन का आउट होना दिल्ली के लिए बहुत बड़ा तोहफा था। तो कौन सा रेडर ऐसा होता है भाई जो हंसते हुए मिड लाइन क्रॉस करता है? ये काम सिर्फ नवीन एक्सप्रेस कर सकते हैं। उसके बाद बात एक ऐसे कोच की जो सीजन पांच से लेके आठ तक अपनी बेहतरीन स्ट्रेटजी के लिए तो जाने ही जाते हैं, लेकिन अपने एक अलग स्वभाव के लिए भी जाने जाते हैं। जो दिल में है वो मुंह पे बोलते हैं और जो मन के अंदर है वो चेहरे पे एक्सप्रेस करते हैं। सही पकड़ा आपने, मनप्रीत सिंह गुजरात जायंट्स के कोच। उनका गुस्सा, उनका क्रोध, उनका खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देना, डांटना, मास्क उतार के फेंक देना वगैरह वगैरह अलग बात है। एक मैच था जब उन्होंने तकरीबन हाथ जोड़कर, ऐसे हाथ में पानी की बोतल थी, हाथ जोड़ के महेंद्र सिंह को, इनफैक्ट महेंद्र गणेश राजपूत को बोल रहे थे, महेंद्र भाई बोनस क्यों नहीं ले रहे आप? तो मनप्रीत का हमें ये रूप भी इस सीजन में देखने को मिला। वो एक बड़ा ही अम्यूजिंग लम्हा था मेरे लिए, क्योंकि मनप्रीत जब हाफ टाइम हुआ, कोर्ट के पीछे गए टीम से बात करने के लिए और फिर नाराज होके बोले, ओ मैं बात नहीं करनी यार तुम लोगों से, बोल के डग आउट में चले गए। पीछे पीछे सुनील आए, टीम के कैप्टन, बोले कोच साहब हैं ऐसे ऐसे ना करो कोच साहब, टीम का मोराल गिर जाएगा, बात कर लो। फिर एक प्लेयर आया, फिर दो प्लेयर आया, फिर मनप्रीत ने हाथ जोड़ लिए, महेंद्र भाई बोनस क्यों नहीं कर रहे हो? तो मनप्रीत को हमने पहले कभी इस तरह के एक्सप्रेशन देते कभी नहीं देखा है। म से मनप्रीत है तो म से मंजीत भी हैं। एक मैच हुआ था बुल्स और तेलुगु टाइटंस के बीच में, बड़े शुरुआती दौर में।
बुल्स एक पॉइंट से पीछे थे। आखिरी रेड में आ गए विरोधी टीम के कैप्टन रोहित कुमार अक्की। पवन एडवांस जाके उनको शोल्डर टैकल कर लिया, खींच लिया अंदर और हारा हुआ मैच टाई करवा लिया। अद्भुत टैकल था पवन का। कुछ समय बाद दिल्ली का मैच हुआ बेंगलुरु बुल्स से। वहाँ उल्टी सिचुएशन थी। बुल्स एक पॉइंट से लीड कर रहे थे। आखिरी रेड में पवन चले गए। वहाँ मंजीत, जो कि लेफ्ट कवर हैं, एक राइट रेडर को एडवांस जाके थाई होल्ड कर लिया और वो मैच बुल्स जीतते जीतते टाई करवा बैठे। तो जो कारनामा पवन ने रोहित के ऊपर किया था और अपना हारता हुआ मैच टाई करवाया था, वही कारनामा मंजीत ने पवन के ऊपर कर दिया था और अपना हारता हुआ मैच टाई करवाया था। ये बड़ा अद्भुत संयोग है इस सीजन आठ में। तीसरा मुझे, चौथा मुझे याद आता है, चूँकि तेलुगु टाइटंस की बात है, याद किया मैंने नीचे लिखा हुआ है। <laughs> चौथा मुझे याद आता है चूँकि तेलुगु टाइटंस के मैच की बात हो रही थी, बंगाल वॉरियर्स के खिलाफ उनका मैच था। अब तेलुगु टाइटंस के राइट कवर हैं साडे सुरिंदर पाजी, बंगाल के कैप्टन और राइट रेडर हैं मनिंदर सिंह, और मनिंदर सिंह का निशाना पहले हमेशा राइट कवर पे ही होता है। तो मनिंदर ने एक टच किया, सुरिंदर बाहर, दूसरी बार गए टच किया सुरिंदर बाहर, तीसरी बार टच किया सुरिंदर बाहर, चौथी बार सुरिंदर ने ठान लिया कि अब मैं जो मर्जी हो जाए आउट नहीं होऊँगा। मनिंदर फिर आए, जोर से दूर से रनिंग हैंड टच किया, सुरिंदर खुद को पीछे खींच रहे थे, खींचते खींचते टच करवा बैठे, और जैसे ही टच हुआ हमारे कानों में पंजाबी में बोली हुई उसकी आवाज पड़ी, ओए लग गया ओए, <laughs> यानी कि लग गया। तो ये जो अंदर की मासूमियत है सुरिंदर की, लग गया ओए, ऐसा लगता है कि वाकई में बचपन लौट आया हो। सुरिंदर सिंह सीजन बेशक उनका नरम गरम रहा, लेकिन बहुत ही प्यारे खिलाड़ी हैं। उसके बाद आगे चलते हैं प्यारे खिलाड़ी से सख्त कोच साहब की तरफ, के के हुड्डा साहब। एक मैच था, आ, मुझे याद नहीं कौन सी टीम के खिलाफ, टाइम आउट लिया गया था, जो कोचेस कॉर्नर होता है ना, उसमें अब दिल्ली की टीम देखिए, मंजीत छिल्लर हैं, जोगिंदर नरवाल हैं, संदीप नरवाल हैं, जीवा हैं, इतने एक्सपीरियंस प्लेयर, अजय ठाकुर भी उस समय टीम में थे। तो टाइम आउट हुआ है, हुड्डा साहब खड़े हैं, टीम को देख रहे हैं, मंजीत बाकी खिलाड़ियों को डिफेंस का ज्ञान दे रहे हैं, अजय अपने रेडर्स को रेडिंग का ज्ञान दे रहे हैं, बीच में जोगिंदर भी बोल रहे हैं, बीच में संदीप नरवाल भी बोल रहे हैं। हुड्डा साहब ऐसे देख रहे थे, थोड़ी देर देखा, पांच सेकेंड, दस सेकेंड, फिर सोचा कि यार कोच तो मैं हूं, कहते रैम मारी भी सुन लो ब, वो सारे प्लेयर ऐसे अटेंशन कोच साहब। <laughs> ऐसा भी होता है कई बार टाइम आउट में, कोच को इंतजार करना पड़ता है अपनी बारी लाने का। आगे चलते हैं, इंतजार किया था एक खिलाड़ी ने बोनस लेने का, सही पकड़ा आपने, तेलुगु टाइटंस की बात मैं पहले कर रहा था। तेलुगु टाइटंस का मैच था जयपुर पिंक पैंथर्स के खिलाफ। जयपुर पिंक पैंथर्स के इस सीजन डेब्यूटांट हैं, इनफैक्ट दो तीन डेब्यूटांट हैं, उनमें से एक है ब्रिजेंद्र सिंह चौधरी, आखिरी खिलाड़ी बचे थे। पहले गए, यहाँ वहाँ उन्होंने मूवमेंट की, फिर सुरेंद्र ने आके डैश कर दिया। उन्होंने बाद में रिव्यू लिया कि बोनस प्लस वन मैं सेफ हूँ और साथ में बोनस लिया है। तो हमारे डायरेक्टर साहब ने हमें रिप्ले दिखाया, बोनस नहीं दिखा और वो आउट भी थे, मिड लाइन क्रॉस नहीं की थी, बाहर जाके क्रॉस की थी। फिर हमने कहा कि चलिए पूरी रेड देखते हैं एक बार, शायद पहली ट्राई नहीं दूसरी में, या दूसरी नहीं पहली में बोनस लिया होगा। हमने पूरी रेड देखी, बिजेंद्र चौधरी जाते हैं, बॉक लाइन क्रॉस करते हैं, बोनस लाइन से कम से कम दो तीन फीट दूर उनका पैर है, बोनस की ट्राई भी नहीं की, आउट हो गए। तो प्रभु ने बोनस का रिव्यू मांग लिया। वो कहते हैं ना कि विजन बड़ा रखो, जब रिव्यू मांगना ही है तो एक क्यों दो पॉइंट का मांगो, मिला तो मिला, नहीं तो ना मिला। उस पे आप लोगों ने जो सोशल मीडिया पे हल्ला किया था कि ब्रो अपन को भी ऐसा कॉन्फिडेंस चाहिए लाइफ में, बोनस को बोनस लाइन के पास भी नहीं गए फिर भी बोनस का रिव्यू मांग लिया। बिजेंद्र भाई, jokes apart, you are a wonderful allrounder. Nationals nationals के आपके खेल में मैंने बहुत तारीफ सुनी है, आशा करते हैं अगले सीजन आपके बेहतरीन रहेंगे। बेहतरीन कोच एक हैं, अगली मैं सीरीज पे आता हूं। कोच तो बेहतरीन है ही हैं, लगातार तीन बार अपनी टीम को प्लेऑफ लेके गए। रणधीर सिंह शेरावत साहब कोचिंग कमाल की करते हैं, पर इस बार जो एक एक्स्ट्रा कमाल उन्होंने ये किया, तकरीबन हर एक मैच में उनके कपड़े अलग-अलग थे प्रभु। हर मैच में जैकेट का और शर्ट का कॉम्बिनेशन एकदम अलग-अलग था। तो अगर सबसे कलरफुल कोच, सबसे you know अच्छे कलर कॉम्बिनेशन पहनने वाले कोच का अगर अवार्ड मिलना है तो कोई दावेदारी ही नहीं है। पहला, दूसरा, तीसरा सारे अवार्ड रणधीर सिंह शेरावत साहब को मिलने वाले हैं। आगे चलते हैं। शेरावत साहब अपनी टीम के लिए, खिलाड़ियों के लिए पिता तुल्य हैं, पर इस सीजन में दोस्तों ऐतिहासिक हुआ है, ऐतिहासिक। तीन चार चार खिलाड़ी मुझे कंफर्म है जो सीजन आठ चलते चलते पिता बने। सबसे पहले खुशखबरी आई थी सुरजीत भाई के घर से, सुरजीत सिंह नरवाल जो तमिल तलाईवास के कैप्टन हैं, वो पिता बने। उनके कुछ दिन बाद अच्छी खबर मिली मोनू गोयत के घर से, वो पिता बने। उसके बाद नितिन तोमर, उनके घर से खबर आई, उनका मैसेज आया कि घर में बेटी ने जन्म लिया है। और फिर सुरिंदर नारा, हमारे हरियाणा स्टीलर्स वाले, हमारे सबसे एक्सपीरियंस लेफ्ट कॉर्नर्स में से एक। तो ये चार खिलाड़ी जो मुझे कंफर्म याद आता है इस चलते सीजन में पिता बने। दोबारा से आप चारों को बहुत बहुत मुबारक। मुबारकबाद ही जारी में रखता हूं। अगली चीज सीजन आठ की जो सबसे अनूठी मुझे याद आती है, the number of birthdays we saw. कुछ एक तो मुझे याद है, प्रदीप नरवाल का बर्थडे था इस बार, मनिंदर सिंह का बर्थडे था इस बार, नवीन एक्सप्रेस का बर्थडे था इस बार, के के हुड्डा साहब का जन्मदिन इस बार सीजन में आया, रणधीर सिंह शेरावत साहब का जन्मदिन इस बार आया, संदीप ढुल का बर्थडे इस बार आया, I think अजिंक्य कापरे का भी आया था, एक दो टीम फिजियोज और मैनेजर्स का भी आया था। तो ऐतिहासिक कई लम्हों, कई मायनों में ये सीजन रहा है। जन्मदिन आए, हमारे खिलाड़ी पिता बने, हाँ, पिता से मुझे याद आता है, सबसे बड़ा ऐतिहासिक अगर कोई लम्हा रहा है इस सीजन में, एक ही टीम में पिता और पुत्र की जोड़ी। अब आप सब जानते हैं दबंग दिल्ली के लेफ्ट कॉर्नर और उनके नियमित कैप्टन जोगिंदर नरवाल, उनके पुत्र विनय नरवाल भी दबंग दिल्ली टीम का हिस्सा हैं। जोगिंदर भाई की जर्सी नंबर है आठ और उनके पुत्र के जर्सी नंबर है आठ आठ यानी एटी एट। इनफैक्ट विनय नरवाल का जन्मदिन भी इसी आ, सीजन आठ के बीच में आया था। क्या संयोग है, सीजन आठ, पिता का जर्सी नंबर आठ, बेटे का जर्सी नंबर आठ आठ। बहुत कम, बहुत कम खेलों में ऐसा हुआ है कि एक ही टीम में पिता और पुत्र की जोड़ी हो। यह अद्भुत संयोग था। संयोग में आगे चलते हैं और बात करते हैं, इनफैक्ट ये संयोग नहीं है, ये स्वभाव है। अगेन गुजरात के कोच मनप्रीत सिंह। मनप्रीत पाजी मतलब जितने कमाल के खिलाड़ी थे उतने कमाल के कोच भी हैं, उतने कमाल के कैमरा फ्रेंडली पर्सन भी हैं। वो जब भी आ, कैमरा के सामने बात करेंगे, चाहे कैमरा हो चाहे ना हो, हमेशा जोश में, हमेशा उनकी जबान पे मेरी तरह फिल्मी डायलॉग हमेशा रहते हैं। पर एक चीज जिसने इस बार, जो कि पुष्पा रिलीज हुई थी, सब लोगों ने देखी है, उसके डायलॉग उसके सीन बहुत चले, तो मनप्रीत सिंह का एक वीडियो आया था सोशल मीडिया पे जिसपे वो कह रहे थे, जिन लोगों ने हमको फ्लावर समझा था उनको मैं बता दूं कि हम फ्लावर नहीं हैं, हम फायर हैं, झोंकेंगे नहीं इस बार। ये मनप्रीत सिंह की शब्दावली है। आप चाहें तो गुजरात जायंट्स के इंस्टा पेज पे जाके ये वीडियो पूरा देख सकते हैं। उनका जोश कोई सानी नहीं है मनप्रीत पाजी के जोश का। एक और चीज मुझे याद आती है, जोश तो ठीक है, लेकिन इस बार जो मैंने कलरफुल टाइज पहनी वो ऐतिहासिक नहीं था प्रभु। जो मैच टाई हुए उन्नीस या बीस, मतलब टाई पे टाई, टाई पे टाई। और जो पहली जनवरी थी, एक जनवरी 2022, उस दिन ट्रिपल पंगा था, तीन मैच थे। मुझे याद है मैं और ब्रजेश हीरजी उस मैच में एंकरिंग भी कर रहे थे, कमेंट्री भी कर रहे थे। हम दोनों ने टाई पहनी थी। पहले दो मैच टाई हुए, हम दोनों ने फोटो खींची कि देखो दो टाइज पहनी है और दो मैच टाई हो गए। और उसके बाद मैं आ गया होटल, क्योंकि तीसरे मैच में मुझे कमेंट्री नहीं करनी थी। होटल पहुंच, रास्ते में ममता पुजारी जो इंडियन कैप्टन रही हैं और कन्नड़ा कमेंट्री कर रही हैं, वो मेरे साथ कैब में थी और वो मुझे लगातार PKL की ऐप पर स्कोर देख के बता रही थी, Sunil sir fourteen fifteen, Sunil sir eighteen nineteen, ये मैच क्लोज है। मैं कहा कोई बात नहीं, तमिल तलाईवाज और दिल्ली का मैच है, कोई ना कोई टीम जीतेगी। होटल पहुंचे दो मिनट बाद वो मैच भी टाई। एक जनवरी 2022 तीन मैच तीनों टाई। इसीलिए हमने प्यार से तमिल तलाईवाज को क्षमा मांगते हुए उनको तमिल टाई वालाज का नाम दिया। छह टाई उन्होंने खेले, पांच टाई you Mumba ने खेले। इससे पता चलता है कि सीजन कितना करीब था, लेकिन नंबर ऑफ टाइड मैचेस ऐतिहासिक थे प्रभु।
ऐतिहासिक एक खिलाड़ी भी हैं। ऐतिहासिक इसलिए क्योंकि पहले कैप्टन बने, पहले नॉन इंडियन कैप्टन थे जिसने एशियन गेम्स जीती, फजल अत्राचली। मैं उनकी एशियन गेम्स की बात नहीं कर रहा, मैं उनकी इस सीजन की बात कर रहा हूं। ये सीजन भी, पिछले सीजन भी फजल की एक बड़ी अनूठी, बड़ी प्यारी बात देखने में मिलती है। जैसे ही उनके रेडर रेड करने जाते हैं, अभिषेक हों, अजीत हों या पिछली बार अर्जुन थे, मिड लाइन तक फजल उनके कान में जाएंगे, उनके पास जाएंगे और कान में बोलेंगे, कुछ भी बोलेंगे, brother first time try on the right corner, running hand touch, no problem, Ajit go touch second man, running hand touch, touch और no touch, no problem, brother go डुबकी, no problem, brother play safe, no problem. एक बाइक आया करती थी पहले, मैं ब्रांड का नाम नहीं लूंगा, मुझे कौन सा पैसे दिए उन्होंने। उस बाइक की टैगलाइन थी no problem, the bike with no problem. तो Fazal is a player with no problem. कमाल का एटीट्यूड है फजल भाई का। इसके अलावा एक कमाल के कोच, हालांकि एज अ कोच अब उनको अभी ट्रॉफी जीतनी बाकी है या फाइनल में जाना बाकी है, लेकिन कमाल उन्होंने किया अपनी शब्दावली से, अपनी सोच से। और इसी के साथ मैं इस वीडियो का समापन करूंगा। ये फोटो देख के आपको वो लम्हा याद आ गया होगा जब पुनेरी पलटन यू मुंबा से इस सीजन का अपना पहला मैच खेल रही थी। पुनेरी पलटन काफी लीड में थी, खिलाड़ी एंजॉय कर रहे थे। कोच अनूप कुमार जाते हैं और अपनी टीम को कहते हैं, देखो बेटे हंसना नहीं है, अच्छा नहीं लगता, हम जीत रहे हैं वो हार रहे हैं, पर मैदान में हंसना नहीं है बेटे, वो भी हमारी तरह प्लेयर है, बाकी जो करना है करो, आपको पता है, पर हंसना नहीं है। ऐसी महान सोच वाले कोच को हमारा प्रणाम और सलाम क्यों ना हो। जीत हार एक जगह, खेल भावना बनी रहनी चाहिए और हमारा भी प्यार भी, संवाद भी, ये भी बने रहना चाहिए। आशा है आपको ये सीजन आठ की खट्टी मीठी यादों वाला वीडियो पसंद आया होगा। कुछ और वीडियोस आपकी पेशे खिदमत करूंगा। जय हिंद।